Hello everyone, welcome to Simran IAS Academy. आज की करंट अफेयर सीरीज़ का टॉपिक है Indian Bison, जिसको हम क्या बोलते हैं गौर। ये क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि Sri Lanka ने India से क्या मंगवाए हैं, सिक्स Indian Bisons मंगवाए हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या हो गए थे, एक्सटिंक्ट हो गए थे। ये बिल्कुल सेम ऐसा ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट है जैसे कि India ने के नामीबिया से क्या मंगाए थे, अभी रिसेंटली चीता मंगाए थे। अगर ये जो प्रोजेक्ट है वो क्लियर हो जाता है तो ये क्या होगा, फर्स्ट एग्रीमेंट होगा बिटवीन Sri Lanka एंड India. ये क्या इन्वायरमेंट पर्सपेक्टिव से Indian Bison इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका साइंटिफिक नेम क्या है, Bos gaurus. ये क्या tallest स्पीशी है, wild cattle है, इसकी हाइट बहुत ज़्यादा है, टू हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर। ये क्या लार्जेस्ट extant bovine स्पीशीज है। अगर हम इसकी डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो मोस्ट ऑफ द population जो है वो क्या India में है। इसकी, इसकी जो रेंज है कि कितनी population है वो थर्टीन थाउजेंड टू थर्टी थाउजेंड। अब जो रेंज है वो इतनी ज़्यादा क्यों दी गई हुई है, क्योंकि इसको बहुत ही स्मॉल एरिया में हमने क्या किया था, स्टडी किया था और वहाँ पे इतनी population पाई गई थी, तो एक एस्टिमेट लगा लिया है कि इतनी population है वर्ल्ड में, कितनी, थर्टीन थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड। अगर ये देखें तो इसका नेटिव एरिया कौन सा है, south and Southeast Asia, जैसे थाईलैंड हो गया, कंबोडिया हो गया, लॉस वाली कंट्रीज होगी, वहाँ पे जो ये है Indian Bison वो ज़्यादा क्वांटिटी में पाए जाते हैं। अगर India की बात करें तो India में कितनी population है, 85%, और वो भी कहाँ पे कंसंट्रेटेड है, वेस्टर्न घाट्स। वेस्टर्न घाट्स वाले एरिया में ये क्या है, कंसंट्रेटेड है, जैसे महाराष्ट्र हुआ, कर्नाटका हुआ, केरला हुआ। अब कुछ नेशनल पार्क यहाँ पे इसकी population बहुत ज़्यादा पाई जाती है, वो क्या है, Nagarhole national park, Bandipur national park, Biligiri रंग, रंगना हिल्स में। ये कहाँ पे है, कर्नाटका में है। अगर हम इसका IUCN स्टेटस देखें, ये क्या है, Vulnerable कैटेगरी में है और शेड्यूल वन में आता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में। अब इसका हैबिटेट देखें तो India में क्या मोस्टली क्या पाए जाते हैं, मोइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट पाए जाते हैं। मोइस्ट डेसिडुअस का मतलब क्या होता है, जो कि अपने लीव्स के हर सिक्स मंथ्स के बाद क्या कर देते हैं, शेड आउट कर देते हैं। ये वहाँ पे मिलते हैं। ये क-, हिमालय जो कोल्ड एरियाज होता है वहाँ पे नहीं मिलते, ज़्यादा हाइट पे भी नहीं मिलेंगे और ज़्यादा ठंड में भी नहीं मिलेंगे। ये क्या मोस्टली फुटहिल एरिया पे मिलते हैं। जो इनका ग्रेजिंग टाइम होता है, या फिर ये मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग कर लेते हैं या फिर लेट इवनिंग क्या करते हैं। ये सनलाइट में बहुत कम के ग्रेजिंग करते हैं। अगर हम देखें तो इसको थ्रेट्स क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट थ्रेट जो एनिमल्स को होता है वो क्या है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, जिसकी वजह से हर एनिमल की population क्या हो रही है, कम हो रही है। सेकंड, जैसे जैसे अर्बनाइजेशन ग्लोबलाइजेशन हो रहा है तो हम क्या कर, कर रहे हैं, उनके हैबिटेट को क्लियर कर रहे हैं, उसकी वजह से हैबिटेट लॉस हो रहा है, जिसकी वजह से population कम हो रही है। थर्ड, इतनी फूड स्कैर्सिटी है, इतना फूड अवेलेबल नहीं है कि हम इनको फीड करें, जिसकी वजह से क्या होता है, जो Indian Bison का नंबर है वो क्या डिक्लाइन हो रहा है, इसलिए IUCN स्टेटस में देखें तो वो Vulnerable है।
एक नया टर्म आया है जिसका नाम क्या है? वाइल्ड लाइफ, या फिर उसको बोलते हैं जोलॉजिकल डिप्लोमेसी। इसका मतलब क्या है? किसी भी स्पीशी का ट्रांसलोकेशन करना, मतलब एक कॉन्टिनेंट टू दूसरे कॉन्टिनेंट या फिर एक कंट्री से दूसरी कंट्री के ट्रांसलोकेट करना, उसको क्या बोलते हैं? जोलॉजिकल डिप्लोमेसी। जैसे India ने अभी रिसेंटली चीता को किया था, क्योंकि India में जो चीता है वो 1915 में क्या हो गया था? एक्सटिंक्ट हो गया था। अभी भी जो हमने चीता किया है वो नामीबिया से अफ्रीकन चीता किया है। और ऐसा कौन सा प्रोजेक्ट है जहाँ पे ट्रांसलोकेशन हुआ है? जैसे अमेरिकन बीसन का हुआ था from Canada to USA. This is all about the Indian bison. ये इन्वायरमेंट पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका IUCN स्टेटस क्या है? Vulnerable. Thank you.